अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हेल्दी खारिक दूध। खारिक बोले तो खजूर का दूध, है ना? और ये ठंडियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये ठंडियों में बनाकर पीने से आपके Kamar दर्द, आपके जोड़ों का दर्द या आपको दिन भर की थकान रहती है या आलसपन रहता है तो ये दूध पीने से आपको इन सब चीज़ों से राहत मिलेगी, यानी अच्छा लगेगा। और ये बच्चों से लेके बड़ों तक का भी आप इसे पिला सकते हैं बनाकर, है ना? बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बनाना बताऊंगी। तो चलिए सबसे पहले हम गैस को ऑन कर देंगे। एक पतीले में दूध रख देंगे गर्म होने के लिए। मैंने एक लीटर दूध ली हूँ और मैं ले रही हूँ भैंस का दूध। अगर आप इसकी जगह पे गाय का दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध एक तरफ हम मीडियम गैस पे गर्म होने रखेंगे। यहाँ पर मैंने ली थी खारिक, खारिक यानी खजूर। तो ये सूखा खजूर मैंने ली थी, इसे गरम दूध में मैंने ओवरनाइट भिगा के रखी थी। मैंने दूध को गर्म कर ली थी, उसके बाद में इसमें डाल दी थी मैंने 10 से 12 सूखे खजूर। उसे मैंने ओवरनाइट अच्छी तरह से भिगा ली, यानी रात भर खजूर अच्छी तरह से भीग चुके थे। उसके बाद में मैंने इसके अंदर से बीज और खजूर को अलग-अलग कर ली, है ना।
हाँ।
सारा बीज मैंने निकाल चुकी हूँ और ये ली हूँ मैंने सिर्फ खजूर। अभी इसका हमें एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर रेडी करना है। तो कैसे करना है आपको मैं आगे बताती हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे दूध में अच्छी तरह से उबाल आने लगा है। मैंने एकदम स्लो गैस पे दूध को आराम से गर्म होने दी, बिल्कुल घाई नहीं करी थी दूध गर्म होने के लिए। जैसे ही हमारे दूध में उबाल आने लगेगा तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी एक दालचीनी का टुकड़ा। देखिए मैं आपको बताती हूँ, देखिए एक छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा मैं इसमें ऐड कर दूंगी। इसी के साथ में मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच शक्कर। शक्कर डालना ऑप्शनल है, अगर आप कोई बूढ़े इंसान को दे रहे हैं जिनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो आप इसमें शक्कर मत डालना। अगर बच्चों को दे रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा शक्कर ऐड कर देना, बराबर बोली ना आसिफ?
बराबर।
अभी इसमें जाएगी एक चौथाई हल्दी पाउडर, है ना। हल्दी पाउडर बहुत ही अच्छी होती है, ये तो आप लोगों को सबको पता है। हमेशा हमारे दादी नानी हमारी अम्मी लोग यही बोलते हैं कि हल्दी वाला दूध पीजिए, इससे अच्छा होता है। जैसे कि सर्दी के लिए, खांसी के लिए या कभी भी ज़ुकाम के लिए हल्दी वाला दूध पीना चाहिए। चलिए इसमें मैंने हल्दी डाल दी। अभी हल्दी डाल के भी हम इसे पकाते ही रहेंगे। गैस को एकदम स्लो रखना है और उसे एक तरफ हमें पकते रहे, पकने के लिए छोड़ देना है। यहाँ पे जो मेरा खजूर था जो भीगा हुआ था, ये सारा खजूर मैं एक मिक्सर के जार में डाल दूँगी। और ये जो दूध था ना जिसमें मैंने भिगो के रखी थी, वही दूध इसमें ऐड करके इसका फाइन एक पेस्ट बना के लूँगी। एकदम बारीक भी पेस्ट नहीं बनाऊंगी, थोड़ा सा दरदरा सा पेस्ट इसमें रखूँगी। तो यहाँ पर देखिए, इस तरह का हमें पेस्ट बनाकर रेडी करना है। हाँ गाइस, अगर आपका कभी ये पेस्ट खजूर वाला बच जाता है तो एक डब्बे में भर के आप इसे फ्रिज में रखिए और कभी भी आपको चाहिए तो आप इसे ऐसी गर्म दूध में डालकर पी भी सकते हैं।
बहुत हेल्दी रहता है।
हेल्दी रहता है, खजूर तो खाना चाहिए और ठंडियों के मौसम में ना ये सब चीज़ें बनाकर कम से कम हफ़्ते में एक से दो बार आपको पीना चाहिए, इससे आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसी के साथ में यहाँ पे जो हमारा खजूर का पेस्ट है ना, वो मैं तीन चम्मच भरकर डालूँगी। जैसे कि मैं एक लीटर दूध यूज़ कर रही हूँ तो उसमें तीन चम्मच मैं इसे ऐड कर दूँगी।
बराबर।
गैस को हम एकदम स्लो पे ही रखना है। अभी ये डालने के बाद में एक बार फिर हम चम्मच से अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। और गाइस ये मैं कम से कम हफ़्ते में एक या दो बार ठंडी में बनाकर पीती हूँ, है ना आसिफ?
हाँ।
क्योंकि मेरे Kamar में बहुत ही प्रॉब्लम रहती है, जैसे कि मेरे काफ़ी ऑपरेशन हो चुके और ऑपरेशन की वजह से क्या होता है, ठंडियों में ना कमरों में दर्द अक्सर होता है। ये लेडीज़ लोगों की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है। तो आप इस तरह का दूध बना के पीजिए, आपको भी पता चलेगा कितना फ़र्क लगेगा आपको महीने भर में ही या हफ़्ते भर में भी आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, ये अच्छी तरह से मैंने इसमें हमारा खजूर का पेस्ट इसमें डाल दी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ली। इसी के साथ में मैं डालूँगी आधा चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से क्या होगा, खुशबू भी अच्छी आएगी और पीने में थोड़ा टेस्ट भी अच्छा लगेगा।
हाँ।
इसी के साथ में मैं इसी साथ में पकाती रहूँगी। हमें इतना इसे अच्छी तरह से पकाना है ना कि दूध हमारा ना थोड़ा सा क्वांटिटी में कम हो जाना चाहिए, यानी घट हो जाना चाहिए।
और घट हो गया। हाँ।
चलिए, एक तरफ़ ये पकते ही जा रहा है, एक तरफ़ मुझे अभी ड्राई फ्रूट भी पीस कर लेना है। तो चलिए ड्राई फ्रूट में मैं क्या लेने वाली वो भी आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक जार ली, उसमें डालूँगी दस से बारह बादाम। अभी साथ ही में डालूँगी मैं दस से बारह काजू। इसी के साथ में दस से बारह पिस्ते डाल दूँगी मैं। और चार से पाँच अखरोट ले लूँगी। अगर आपके पास में अखरोट है तो डालिए, नहीं तो आप अखरोट को स्किप कर सकते हैं। चलिए, इसका एक दरदरा सा पाउडर बना के लेना, एकदम बारीक पाउडर नहीं बनाना, ऐसे दरदरा सा पाउडर बना कर लेना। यहाँ पर देखिए दरदरा पा, ये पाउडर भी अगर आपका दरदरा सा बच गया ड्राई फ्रूट का तो आप इसे भी फ्रिज में रख के यूज़ कर सकते हैं। अभी ये पाउडर मैं इसी दूध में डाल दूँगी। देखिए इससे क्या होगा, खाने में अच्छा और ये काफ़ी एकदम ये हो जाएगा, एकदम घट भी हो जाएगा और ये हेल्दी भी अच्छा हो जाएगा ना, क्योंकि हमने इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर दिए।
घट हो जाएगा। हेल्दी भी हो जाएगा।
तो दो से तीन चम्मच हम ये ड्राई फ्रूट पाउडर इसमें डाल देंगे और इसे फिर अच्छी तरह से मिक्स करके दो से तीन मिनट तक का हम इसे स्लो गैस पे पकाएँगे क्या और हमारा दूध घट हो जाए। जितना देखिएगा, जितना अच्छे से दूध पकता है ना, उतनी उसमें मिठास आती है और उतना जितना दूध पकेगा ना, उतना टेस्ट भी आता है। तो यहाँ पर ये बनकर रेडी हो चुका हो चुका है। बहुत छोटी सी रेसिपी आप लोगों को दी हूँ। ये एक छोटा सा नुस्खा मेरा आप लोग ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। इसे गरम गरम सा पीना, ऊपर से थोड़ा सा केसर डाल देना। केसर भी बहुत ही अच्छा होता है ठंडी के लिए।
है ना? और ऐसी कुछ भी आपको टिप्स देखनी है, जैसे कि और कुछ भी आपको जानकारी चाहिए कि Kamar दर्द के लिए या बदन दर्द के लिए, सर दर्द के लिए हमें क्या यूज़ करना चाहिए, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं आप लोगों के लिए रेसिपी शेयर करूँगी।
हाँ।
तो इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर मिलती हूँ आपको एक अच्छी सी रेसिपी के साथ में, एक अच्छे से टिप के साथ में, है ना आसिफ?
हाँ टेस्टी और हेल्दी रेसिपी के साथ में।
हाँ, आसिफ भी बीच में बोल रहा है। आसिफ तो पिया था ना, अच्छा लगा था ना?
हाँ मस्त था अच्छा था। टेस्टी भी था और हेल्दी भी था।
तो चलिए, हेल्दी भी था, मज़ा भी आ रहा था, है ना?
हाँ।
तो चलिए, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना। फिर मिलती हूँ अच्छी रेसिपी के साथ।